मैंने जो कहा उसके ऊपर मैं कायम रहूंगा कि जिन लोगों को 1 तारीख को तनख्वाह मिलता है वो जीवन भर टाइम नाम के विषय का महत्व कभी नहीं समझते। तुमने एक एक फाइल पर 15-15 दिन लेट करने से कितना चूना लग जाता है, इसका व्यक्तिगत जीवन में भी अनुभव लेता हूं और बाकी कॉन्ट्रैक्टर को बर्बाद होते हुए मैंने देखा है। Every should loyal to his profession. मैंने जो कहा उसके ऊपर मैं कायम रहूंगा। पर Bureaucracy के बारे में कभी कभी एक time is the biggest capital. और मैं अक्सर एक बात कहता हूँ जो मुनि जी की क्षमा मांग कर और जितने क्षमा मांग के बताता हूँ कि जिन लोगों को 1 तारीख को तनख्वाह मिलता है वो जीवन भर टाइम नाम के विषय का महत्व कभी नहीं समझते। मैं बिजनेस मैनेजमेंट में फाइनेंस हूँ, पढ़ा हूँ और बहुत कर्जा ले चुका, धंधा पानी कर चुका हूँ। तुमने एक एक फाइल पर 15-15 दिन लेट करने से कितना चूना लग जाता है, इसका व्यक्तिगत जीवन में भी अनुभव लेता हूँ और बाकी कॉन्ट्रैक्टर को बर्बाद होते हुए मैंने देखा है। Only the problem is not taking decision is the best decision. आपको जो लगता है वो लो ना, रिजेक्ट करना रिजेक्ट करो, पास करना पास करो। अभी प्रधानमंत्री जी ने आदेश दिया कि कोई भी फाइल 4 लेयर के ऊपर नहीं जाएगी। मैंने नोट बनाकर सेक्रेटरी उनको दिया, 4 लेयर पर दो, कितने लेयर हैं, जो करना है वो निर्णय करो। Problem time is the big problem और टाइम के कारण फिर लोगों को तकलीफ होती है। आपके डिसीजन क्या होता है इससे नहीं होती। और इसलिए इसका जब महत्व होता है जब अधिकारी संवेदनशील हो, दूसरों के व्यक्ति के भी पास जाकर उसके सुख दुख को समझने की कोशिश करनी चाहिए। मैं जब मंत्री बना तो करीब 406 प्रोजेक्ट 3,85,000 करोड़ के स्टोल प्रोजेक्ट है, बंद पड़े थे और बैंकों में 3 लाख करोड़ का एनपीए हुआ था। मैं हमारे यहाँ फर्स्ट फ्लोर पर ट्रांसपोर्ट भवन में रोज रात को 12-12 बजे तक बैठता था। अधिकारी, कॉन्ट्रैक्टर, कंसल्टेंट, बैंकर्स और कुछ ना कुछ मुझे अक्सर लगता था कि positive attitude, fast track decision making process, transparency, corruption free system और डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होनी चाहिए। We have to find out the way out, solution निकालना चाहिए विदाउट ब्रेकिंग the law. तो मैं बहुत बार बैठता था, मतलब बैंक को बोलता तुम्हारा इसमें फ़ायदा है, तुम्हारा इसमें फ़ायदा है, ये ऐसे रोक के क्यों कर, लोगों को भी तकलीफ हो रही है, एक्सीडेंट हो रहे हैं, लोग मुझे गालियाँ देते हैं। एक बार मैंने एक अधिकारी को कहा कि तुम्हारा नाम क्यों नहीं लिखते रोड पर, गड्ढे हुए इतने। तो मैंने नियम बनाया कि रोड पर सब डेप्यूटी इंजीनियर, इंजीनियर सबके नाम लिखो कि ये रोड में गड्ढे हैं, तो मैं मेरा ही पुतला क्यों फूके, लोग आपका भी फूके। <laughs> अगर मैं आप लोग जब मेरे लिए करेंगे तो फिर आपकी भी जिम्मेदारी है ना। मैं मजाक में उनको कहा कि आपका भी कल लोग आपको भी पूछेंगे, नहीं तो तुरंत कुछ हुआ तो लोग बोलते कि क्यों ऐसा क्यों हुआ।